ये देखिए, ये वेस्ट थर्मोकोल का बॉक्स है, जिसमें मैंने कुछ दिन पहले ही टर्टल वाइन की बहुत छोटी छोटी कटिंग्स लगाई थी और दो जेट प्लांट की कटिंग लगाई थी और ये कितना सुंदर ग्रो हो रहा है। नमस्ते एवरीवन, मैं Parul from soil to soul में आप सभी का स्वागत करती हूँ। I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस हार्डी प्लांट की जिसका नाम है सदाबहार। नाम से ही देखिए एवरग्रीन, यानी कि हमेशा चाहे वो सर्दी, गर्मी या बारिश हो, ये बहुत अच्छे से ग्रो होता है और बहुत सुंदर इसमें फ्लावरिंग होती है। आप इसे कटिंग से भी इजीली लगा सकते हैं और इसमें सीड्स भी खुद ही बन जाते हैं और उससे भी लगाया जा सकता है, लेकिन सीड से अगर हम लगाते हैं तो फ्लावरिंग में टाइम लगता है। ये देखिए दोस्तों, इस पॉट में ये खुद ही ग्रो हो गया था और ये प्लांट मैंने कटिंग से तैयार किया था। आप इसके कलर में डिफरेंस भी देख सकते हैं, कितने डार्क ग्रीन कलर के इसके लीव्स हैं। दोस्तों, ये दिखने में तो सुंदर है ही और इसकी काफ़ी सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी हैं। आप इसे स्किन या बालों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं इसके पत्तों को। और जिनको डायबिटीज़ है उनको अर्ली मॉर्निंग इसके तीन से चार पत्ते जो हैं अच्छे से चबा चबा कर खाने चाहिए, या फिर अगर आप ग्रीन जूस बनाते हैं तो आप उसमें भी तीन चार पत्ते ऐड कर सकते हैं। इसमें फ्लावरिंग जो है वो गुच्छों में होती है, तीन से चार फ्लावर एक साथ खिलते हैं। ये दो कलर्स में जो है देसी वैरायटी में आता है, ये लाइट पिंक कलर और वाइट कलर का। आजकल ये बहुत सारे कलर्स में आता है, लेकिन मेडिसिनल पर्पस से जो है देसी वैरायटी को ही यूज़ किया जाता है। आप अपने गार्डन में इसे ज़रूर ऐड करें, आपको सिर्फ एक बार लगाना है, उसके बाद इसके सीड्स खुद बनते हैं और हवा से इधर उधर गिरते हैं और बहुत सारे जो हैं बेबी प्लांट्स बन जाते हैं। ये आपके गार्डन में पॉलिनेटर्स को भी इनवाइट करने में हेल्प करेगा। फ्लावरिंग के साथ साथ इसमें सीड्स भी बनना शुरू हो जाते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये सीड पॉड इसमें बन रहा है और जैसे ये थोड़ा सा और मैच्योर हो जाएगा, येलोइश कलर का हो जाएगा, तो आप इसे रिमूव करें। अच्छे से इसे सुखा लीजिए, फिर इसमें ब्लैक कलर के छोटे-छोटे सीड्स तैयार हो जाते हैं जिससे आप और प्लांट्स भी लगा सकते हैं। आप इसकी कटिंग लेकर डायरेक्ट जो है Soil में भी लगा सकते हैं या फिर पानी में इसे लगाएं और कुछ दिनों के बाद जो है पंद्रह से बीस दिन लगेंगे, इसमें रूट्स आ जाएंगी, फिर आप इसे Soil में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इस तरह से देखिए, आपको चार से पाँच इंच की कटिंग लेनी है और इसके सारे जो है लीव्स को या फिर इसमें अगर सीड्स लगे हुए हैं, सीड्स को रिमूव कर देना और इवन फ्लावर्स भी आप रिमूव कर दीजिए ताकि प्लांट की एनर्जी जो है रूट्स को ग्रो होने में ज़्यादा लगे। ये छोटी-छोटी बर्ड्स भी आ रही हैं, मैं इनको भी रिमूव कर दूंगी ताकि रूट्स जल्दी से बनना स्टार्ट हो जाए। या आप डायरेक्टली जो है छोटी सी कटिंग लें तो एलोवेरा या फिर कोई भी रूटिंग हार्मोन लगाकर आप इसे डायरेक्टली Soil में भी लगा सकते हैं। ये देखिए, कुछ कटिंग्स मैंने दूसरे प्लांट्स की यहाँ पे लगाई हुई हैं। और ये देखिए मैंने छोटी सी कटिंग ली है और इस तरह से मैं इसको Soil में लगा दूँगी। आज मेरे पास रूटिंग हार्मोन के लिए कुछ भी नहीं है तो डायरेक्ट मैं इसे लगा रही हूँ। बहुत ईजीली ये जो है ग्रो हो जाता है। 20 से 25 दिन में जो है इसमें अच्छी रूट्स आ जाएंगी। और इसको दोस्तों बुशी बनाने के लिए आप इसकी कटिंग करते रहें ताकि आपका प्लांट बुशी बने और इसमें फ्लावरिंग भी अच्छी हो। दोस्तों अगर आपको एक्ने की प्रॉब्लम है तो आप इसके लीव्स लीजिए, उनका पेस्ट बनाइए और फेस पे लगाइए, आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो वो पेस्ट आप अपने बालों में भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी सदाबहार, जिसे पेरीविंकल भी कहा जाता है, के बारे में। I hope आप सभी को अच्छी लगी होगी। आप इसे ज़रूर लगाएं, बहुत इजी टू ग्रो है ये और इसमें कोई मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं, कोई कंपोस्टिंग की ज़रूरत नहीं। मैंने इसे नॉर्मल Soil में लगाया हुआ है। चलिए जाते हुए हम थोड़े से मोरिंगा के पत्ते भी हार्वेस्ट कर लेते हैं। आप अगर बच्चों के लिए किसी भी तरह के परांठे, स्टफ्ड परांठे बना रहे हैं तो आप ये पत्तियों को भी बारीक बारीक चॉप करके उसमें ऐड कर सकते हैं। Thank you so much, take care, bye.